नमस्ते साथियों। साथियों, जो कल हमारे साथ हुआ है कोर्ट में, हमने उसकी कल्पना सपने में भी नहीं की थी, और शायद जो अभी हम करेंगे उसकी कल्पना सरकार ने नहीं की होगी। अभी मेरे पास एक साथी का मैसेज आया था, बोल रहा था कि किसी साथी ने मिसहैपनिंग कर ली है, सुसाइड कर ली है, पता नहीं वो बात सच है या गलत है, भगवान ना करे कि ऐसा हुआ हो, वो सिर्फ मैसेज है जो अगर ऐसा हो गया हो ना, तो अभी भी आपका घर बैठे रहने का कोई फायदा नहीं है। जो अभी जब जो अभी तक साथी हमारे साथ नहीं थे, जो बहनें अभी हमारे साथ नहीं थी, हम उनकी लड़ाई पहले लड़ रहे हैं और आप ही हमारे साथ नहीं खड़े हो। आप तो सिलेक्टेड हो, आप तो आओ, आपकी आवाज तभी तो सुनी जाएगी। हमारा मामला तो आ, बिल्कुल सिंपल है, हमारा कोई केस नहीं है, हमारा रिजल्ट आपकी वजह से लटका पड़ा है। मैं स्पेशल लड़कियों को बोल रहा हूँ, आप जो सिलेक्टेड गर्ल्स हैं वो तो आओ आगे, आप क्यों नहीं निकल रहे? अब ये लड़ाई आपकी और मेरी नहीं रही, ये लड़ाई आपके माँ बाप की, आपके भाई बहन की, आपके दादा दादी की, आपके मामा मामी की, सबकी हो गई है, आपके फ्रेंड्स की हो गई है, आपके साथी जो तैयारी कर रहे हैं उन सबकी हो गई है। और मैं आपको आ भी बता देता हूं कि अब आपके training का टाइम आ गया है। बिल्कुल सही कहा, अब आपको training के लिए तैयार हो जाओ भाई। अगर नौकरी चाहिए है तो एक बार ये training करनी पड़ेगी आपको। और ड्यूटी हो सकता है कि आपकी डिस्ट्रिक्ट में भी लग सकती है और हेडक्वार्टर में भी लग सकती है, वो आपको शाम तक क्लियर हो जाएगा कि ड्यूटी आपकी कहाँ लगेगी। अभी गर्मी में अपनी पूरी की पूरी एनर्जी लगाकर ये training देने के लिए तैयार हो जाओ। आप पुलिस में जाने वाले हो, कहीं पे बंद एसी में आपने ड्यूटी नहीं करनी, सड़कों पर, चौकों पर धक्के खाने हैं यहाँ पर पुलिस में जाके आप कांस्टेबल लगने वाले हो। तो जो आप गर्मी से डर के हमारा साथ नहीं दे रहे ना, जो जो स्टूडेंट, उनको बोल रहा हूं मैं, जो लड़कियां जो लड़के हैं उनको बोल रहा हूं कि अभी आपके training का टाइम है, इसको training का हिस्सा समझो, ये training है आपकी। और इस training में आपकी ड्यूटी आपके डिस्ट्रिक्ट में भी लग सकती है, किसी भी डिस्ट्रिक्ट में लग सकती है पूरे हरियाणा में, और हेडक्वार्टर पंचकूला भी लग सकती है। ठीक है, अभी मैं आपको कुछ एक एक दो चीजों का सोल्यूशन दूंगा, उसके उसके हिसाब से आप क्या करोगे कि मैं अभी ग्रुप के अंदर जो साथी अभी तक ग्रुप में नहीं जुड़ा है अपने वाले में, उसका लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, और आपको सबको पता भी हो गया होगा अभी तक। मैं उसके अंदर एक गूगल फॉर्म डालने वाला हूँ। हाँ, गूगल फॉर्म का मतलब क्या है, उसके अंदर मैं आपका बायोडाटा मांगूंगा, आपका नाम, पिता का नाम, डिस्ट्रिक्ट और फोन नंबर, ये चार पांच चीजें उसके अंदर रहेगी। हम हवा में तीर नहीं मारेंगे। अब हमने बहुत मेहनत कर ली, सौ सौ दो सौ दो सौ स्टूडेंट को इकट्ठा करके, लेकिन सौ सौ दो सौ दो सौ स्टूडेंट से काम नहीं चलने वाला, ये आपको भी पता है, ये मुझे भी पता है। ठीक है, अब हमको कम से कम एक हजार साथियों को मिलकर एकदम से सरकार को जगाना होगा, तब जाकर ये चीजें होंगी। और दूसरा, जो साथी अपनी आइडेंटिटी छुपाने के लिए अभी तक प्रयासरत थे, अभी तक लगे हुए थे कि मेरी आइडेंटिटी ना आए वो आए, तो वो बात बात ध्यान से सुन लो भाई, आपको आगे आना ही होगा, नहीं तो ये 2024 से पहले भर्ती पूरी नहीं होगी, आपको मैं पहले ही बता रहा हूँ, ठीक है। मैं गूगल फॉर्म डाल रहा हूं, उसके अंदर डिस्ट्रिक्ट्स, आपके फोन नंबर, लड़कियां अपने माता पिता या अपने भाई बहन का घर वालों का नंबर दे सकती हैं। लेकिन जो साथी कम से कम एक हफ्ता ऐसा मानता है कि एक हफ्ता आप जहां कहोगे वहां बैठ के हम का, काम करने के लिए तैयार है, सिर्फ वही फॉर्म डालें। अदरवाइज हमको ऐसे स्टूडेंट्स की जरूरत नहीं है कि जो सिर्फ दो या तीन घंटे के लिए आएंगे और अभी खून बबूला है, अभी जो डेट पड़ी है और दो चार दिन बाद फिर वो फिर दोबारा से बिलों में घुस जाएंगे। अब हम ये लड़ाई पूरे हरियाणा के स्टूडेंट्स के लिए लड़ेंगे, सीईटी के लिए लड़ेंगे, सिलेबस के लिए लड़ेंगे, पैटर्न के लिए लड़ेंगे और आने वाले भविष्य के लिए लड़ेंगे। ये सिर्फ पुलिस की लड़ाई नहीं रही, इसके अंदर पूरे का पूरा हरियाणा का जो यूथ है, जो लाइब्रेरियों में धक्के खा रहा है, जो कोचिंग सेंटरों में पांच पांच छह छह सालों से अपनी मेहनत कर रहा है, अपनी पूरी जिंदगी का जो पूरा जो उसका यौवन अवस्था है उसने उसमें खो दी, उसकी अब आपको रिजल्ट लेने का टाइम आ गया और तैयार हो जाओ। आपकी training एक कल या परसों में लगने वाली है और अभी भी नहीं जागे तो आगे ये पर, ये कल्पना मत कर लेना कि ये भर्ती इस साल में पूरी हो जाएगी, आपको आगे डेट मिल जाएंगी, आपके आगे रिक्रूटमेंट हो जाएगी। आप सीईटी पास करे रहना, जो सीईटी की तैयारी कर रहे हैं आपका रिपोर्ट कार्ड आपके पास धरा रहेगा, आपको फिर पूछने वाला नहीं होगे। फिर आप सड़कों पे आओगे, जैसे आज मैं बोल रहा हूं ना, फिर तुम पास करने के बाद कहोगे कि सर ये हमारा रिपोर्ट कार्ड है, इसको इसको इस पे भर्ती तो निकाल दो, अब इसको रिक्रूट तो कर दो हम हमको अब कहां से जाएंगे हम ये चीज करके, सी एच टेट की तरह लेके रखे रहना अपने पास, कौन मानेगा फिर इसको। साथियों आप सबको साथ में निकलना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात, हम सभी टीचर्स से रिक्वेस्ट करते हैं, जो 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 टीचर हमारा साथ देना चाहते हैं, हमको लीड करो, हमको बताओ किस तरीके से करना है, हम आपके साथ काम करने के लिए तैयार हैं। और बहुत सारे टीचरों का मैं धन्यवाद भी करता हूं जो अभी तक हमारे साथ देने दिया है और दे रहे हैं और आगे भी देते रहेंगे। और मैं सभी टीचरों से यही कहूंगा कि इस मुहिम में आप भी अपनी भूमिका निभाइए, आगे आकर हमको गाइड कीजिए। हम बच्चे हैं आपके, आप आपसे ही पढ़ा है हमने सभी ने। तो मैं यही कहूंगा कि पूरे टीचर जो एसोसिएशन है वो भी साथ में आए और ग्राउंड लेवल पे काम करें। हम हर जगह से, जब पूरे हरियाणा में एकदम पूरे हरियाणा में एकदम आवाज उठेगी और हमको ये मानना पड़ेगा कि हाँ ये मेरा काम है, ये किसी दूसरे का काम नहीं है या दूसरे के जाने से ये नहीं होगा। और ये जो किताबें रखी है ना, इनको आप थोड़े दिन के लिए रख दो, मैंने भी रख दिया देखो यहाँ पे। इनके पढ़ने से और ना पढ़ने से आपको कोई फर्क नहीं पड़ने वाला अब अगले एक हफ्ते। क्यों? आप इनको पढ़े जाओ, सिलेबस डिटेल नहीं है, ये नहीं पता कि आएगा या नहीं आएगा, वही कॉपी पेस्ट मामला है सारे का सारा अभी तक सीईटी का। हम चाहते हैं कि प्रॉपर तरीके से सारे का सारे चीजें सरकार की जो जवाबदेही बनती है वो करे और बच्चों को गुमराह करना बंद करे, बच्चों की जिंदगी से खेलना बंद करे। कब तक आप भविष्य से खेलो जाओगे? अब ये लड़ाई क्लर्क वालों की भी है, आईटीआई वालों की भी है, पुलिस वालों की भी है, सबकी है। आप सभी एक साथ मिलकर जब अपनी आवाज बुलंद करोगे तभी हरियाणा में चेतना आएगी, बच्चे जागेंगे। हर डिस्ट्रिक्ट में काम करो और डिस्ट्रिक्ट वाइज टीम बना के काम करेंगे। एक बार जो मैं फॉर्म डाल रहा हूं वो फॉर्म भरो, जो जो साथी अच्छे तरीके से काम करना चाहता है वही फॉर्म भरे, नहीं तो फॉर्म मत भरना भाई, ठीक है, पहले ही बता रहा हूं। तो सभी साथियों को अभी के लिए इतना ही। शाम तक हम सभी टीचर से बात कर रहे हैं, उन सभी की सलाह लेकर जो भी कार्यक्रम हम हमारा रहेगा, पंचकूला का रहेगा पंचकूला जाएंगे या और कहीं जाना होगा वहां जाएंगे, धरने का होगा धरने पे बैठेंगे, सब चीजें करेंगे। तब तक के लिए थोड़ा सा धैर्य बनाए रखें और जो वो मैसेज आया था मेरे पास अभी उस जैसा प्लीज कुछ भी मत करना, क्योंकि ये आपके फैमिली को, आपके फ्यूचर को इफेक्ट करेगा। आप उनकी तरफ सोचिए, ठीक है। धन्यवाद।